क्योंकि अगली राशि जो है वो ग्यारहवीं राशि है और जो ग्यारहवीं राशि है वो कुंभ राशि है। अब कुंभ राशि पर क्या प्रभाव रहेगा राहु और Ketu के गोचर का, उसके बारे में जानकारी लेंगे। जैसे कि अभी चार्ट भी हम अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कुंभ राशि का चार्ट लग चुका है और इसकी प्लेनेटरी जो सिचुएशन है वो भी हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो सर क्या प्रभाव रहेगा कुंभ राशि पर?
नेहा, यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा अच्छा प्रभाव नहीं है।
जी।
उसका कारण यह है कि एक तो शनि चंद्रमा के ऊपर से, हालांकि ये शनि की मूल त्रिकोण राशि है, शनि की ढैया चल रही है दूसरी, ये साढ़े साती का दूसरा फेस है, लेकिन इसी बीच Rahu Ketu भी अनफेवरेबल हो गए।
जी।
पहले तो राहु फेवरेबल थे, गुरु भी अनफेवरेबल है, राहु भी अनफेवरेबल है, Ketu भी अनफेवरेबल है, शनि भी अनफेवरेबल है, तो चार प्लैनेट आपके लिए अनफेवरेबल हो गए।
जी।
ये स्थिति अच्छी नहीं है यहाँ पर। लेकिन ये क्या पूरे डेढ़ साल के लिए अच्छी नहीं है?
जी।
नहीं, क्योंकि गुरु जब आगे गोचर कर जाएंगे तो गुरु कुछ पॉजिटिविटी ले आएंगे। हालांकि अब भी इसके कुछ अच्छे फल होंगे, वो इसकी चर्चा करते हैं, लेकिन यहाँ पर राहु का दूसरे भाव में जाना आपकी वाणी को डिस्टर्ब कर सकता है, आपकी ईटिंग हैबिट्स को डिस्टर्ब कर सकता है। वो बैंक बैलेंस का भाव है, वहाँ पर डिस्टर्बेंस हो सकती है, वहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी दिक्कत भरी हो सकती हैं।
जी।
वहाँ पर ये कुटुंब का भाव है, कुटुंब के साथ रिलेशनशिप आपका बिगड़ सकता है, ये चीज़ें खराब हो सकती हैं। Ketu यहाँ पर पड़े हैं अष्टम भाव में। अष्टम भाव सडन लॉस का भाव है, सडन लॉस हो सकता है आपको, क्योंकि शनि की शनि का प्रभाव आपके ऊपर चल रहा है। तो नेहा मानसिक स्थिति ऐसी हो जाती है व्यक्ति की कि वो डिसीजन नहीं ले पाता, डिसीजन मेकिंग में कंफ्यूजन हो सकती है।
जी।
ये चीज़ें ये प्लानिटरी प्रभाव के कारण हो सकती हैं। यहाँ पर थोड़ा सा यदि आपकी kundli में कहीं ना कहीं दशा चंद्रमा की चल रही है और चंद्रमा की जो राशि है वो छठे भाव में चल रही है, या kundli में दशा ही आपकी मान लीजिए शनि की चल रही है, तो वहाँ पर भी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर शनि का प्रभाव डबल हो जाएगा। शनि बारहवें के भी फल करेंगे, ऑब्वियसली मूल त्रिकोण राशि के फल करेंगे, लेकिन बारहवें के भी फल करेंगे, ऊपर से साढ़े सात ही चल रही है, या आपकी kundli में दशा कहीं ना कहीं बुध की चल रही है तो भी आपको नुकसान हो सकता है। बुध, चंद्र और शनि की दशा में नुकसान होगा। अदरवाइज ज़्यादा यदि दशा आपकी फेवरेबल है, शुक्र की दशा चल रही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यदि दशा मंगल की चल रही है, वो केंद्रीय प्रभाव रखते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सूर्य की दशा चल रही है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अदरवाइज यदि दशा शनि, बुध या चंद्र की चल रही है तो नुकसान हो सकता है ज़्यादा। लेकिन पॉजिटिव क्या हो रहा है नेहा? पॉजिटिव गुरु शुभ गोचर में नहीं है, लेकिन गुरु की दृष्टि शुभ है।
जी।
गुरु की दृष्टि कहाँ जा रही है? आय स्थान के ऊपर। ये वृद्धि का भाव है, ये आय का भाव है, यहाँ से एलिवेशन देखी जाती है, ये कर्म है, ये आपकी इनकम है, ये उसका फल है।
तो गुरु इस भाव को एक्टिव रखेंगे अगले 30 अप्रैल तक। 30 अप्रैल के बाद गुरु यहाँ पर आ जाएंगे तो केंद्रीय प्रभाव में भी बैलेंस होगा और गुरु इस भाव को एक्टिव कर देंगे। तो यहाँ पर जब तक ये भाव एक्टिव है आपका मनी का फ्लो नहीं रुकेगा, मनी के फ्लो को लेकर कोई दिक्कत नहीं आएगी, पैसा आपके लिए पास लगातार आता रहेगा। दूसरा नेहा पॉजिटिव इंपैक्ट क्या है, गुरु वहां पर है तीसरे भाव में, तो इस भाव को एक्टिव कर रहे हैं, ये वाला भाव एक्टिव है। ये कौन सा भाव है? ये आपका सप्तम भाव है। यदि आप पार्टनरशिप में काम करना चाहते हैं तो वहां पर चीज़ें ठीक है। यदि आप सिंगल हैं, आपकी मैरिज नहीं हुई, तो ये भाव एक्टिव हो गया। शुक्र यहाँ पर ऑलरेडी है, शुक्र मैरिज के कारक ग्रह हैं, ये खैर आगे निकल जाएंगे, लेकिन ये भाव एक्टिव रहेगा अगले 30 अप्रैल तक। तो सिंगल्स के लिए समय अच्छा है, आय के लिहाज से समय अच्छा है, काम के लिहाज से समय आपका ठीक रहेगा, लेकिन हाँ धन आपका नहीं बच पाएगा, मनी का फ्लो आएगा, पैसा आएगा, पैसा जाता जाएगा, पैसा आएगा, पैसा जाता जाएगा, पैसे के खर्चे थोड़े से आपके ज़्यादा बढ़ सकते हैं। वहाँ पर आपको थोड़ा सा वर्कआउट और अपना जो मनी मैनेजमेंट है उसके ऊपर काम करने की ज़रूरत पड़ेगी। गाड़ी आप धीमी चलाइए क्योंकि Ketu अष्टम में है, सडन लॉस कभी भी हो सकता है, एक्सीडेंट का योग लगातार यहाँ पर डेढ़ साल तक बना रहेगा, तो आपको थोड़ा सा संभल कर काम करना पड़ेगा। नेहा, कुछ लोग काम करते हैं हाइट पे चढ़ के, कुछ लोगों का काम होता है बिल्डिंग्स की हाइट पे चढ़कर काम करना, कुछ लोग मशीनों में काम करते हैं, इंडस्ट्री में बहुत सारी मशीनरी ऐसी होती है जहाँ पर मैनुअल काम होता है और वहाँ पर दुर्घटना होने के योग जो है वो चांसेस ज़्यादा रहते हैं।
जी। जी।
तो ये स्थिति कुंभ राशि के जातकों के लिए जब तक यहाँ पर Ketu हैं, काम थोड़ा सा संभल कर करिए। हाइट पे चढ़कर काम कर रहे हैं या कोई ऐसी मशीनरी पर काम कर रहे हैं या ड्राइविंग कर रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं नीचे आ रहे हैं, तो थोड़ा सा ध्यान में रखिए क्योंकि यहाँ पर चीज़ें ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है और ये भाव जो है वो ज़्यादा अच्छे फल नहीं करेगा आपको। और आपके लिए जो कर्म का स्थान है या शादी का स्थान है, पार्टनरशिप का स्थान है, इनकम है, वो चीज़ें ठीक है। यदि दशा छठे की चल रही है तो हेल्थ इशू हो सकता है। यदि दशा अष्टम की चल रही है तो आपको व्याधि चोट का खतरा है। अदरवाइज कोई बहुत ज़्यादा समस्या नहीं है, लेकिन शनि के उपाय नेहा निश्चित तौर पर करवाएंगे, Rahu Ketu के उपाय भी करवाएंगे।
जी।
शनि के उपाय के तौर पर नेहा इनको ओम शन शनिश्चराय नमः, ये मंत्र होता है शनि का, क्योंकि शनि की साढ़े सात की दूसरी ढैया चल रही है। वैसे भी शनि इनका राशि स्वामी है, इनको शनि को मजबूत रखना ही चाहिए। और ओम शन शनिश्चराय नमः तेईस हज़ार मंत्रास है। यदि आप हवन नहीं करना चाहते तो तेईस सौ मंत्रास एक्स्ट्रा ले सकते हैं। और आप दान करिए, दान करने के लिए आप उड़द की दाल, लोहा दान कर सकते हैं। ये दो चीज़ें दान करिए, आप शनिवार वाले दिन करिए। शनि की ये जो शनि का दान होता है ये शाम के समय होता है और शाम के समय ये दान करिए।
जी।
और यदि पॉसिबल है तो शनिवार को शनि शिला पर तेल चढ़ाइए, शनिदेव की आरती में भाग लीजिए। एक दूसरा Ketu के उपाय करिए। Ketu आपको इस तरह की व्याधि या चोट से थोड़ा सा यदि हम इसको करते हैं तो हो सकता है कि इसके नेगेटिव फल हमें कम मिले। और Ketu के दान के लिए आप सप्तधान्य दान कर सकते हैं, लोहा दान कर सकते हैं, एक कॉमन उपाय हो गया लोहे और शनि और Ketu वाला।
शनि का जी।
और आप दान कर सकते हैं, नारियल दान कर सकते हैं या कंबल दान कर सकते हैं। इस तरह की चीज़ें आप दान करेंगे तो आपको Ketu का जो अशुभ फल संभव है वो शायद नहीं मिलेगा। तो इस इन चीज़ों का ज़रूर दान करिए, आपके लिए ये बहुत अच्छा रहेगा।
जी, तो ये थी कुंभ राशि की बात, जो कि हमारी बारह राशियों में से ग्यारहवीं राशि थी। अब।